Hey everyone, welcome to my channel. तो आज हम करेंगे स्टेट्स ऑफ मैटर जो है CLASS 5 की साइंस का चैप्टर। ओके, सो लेसन का ऑब्जेक्टिव क्या है, इस लेसन को हम क्यों पढ़ रहे हैं, ताकि जब आप इस चैप्टर को कंप्लीट कर लें तो आप डिफ्रेंशिएट कर पाएँ एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बीच में, और मॉलिक्यूल्स किस तरीके से होते हैं, किस तरीके से अरेंज होते हैं SOLIDS में, LIQUIDS में और गैस में, आप आसानी से सबको एक्सप्लेन कर पाएँ। उसके बाद आप डिस्टिंग्विश कर पाएँ, आप डिफरेंस बता पाएँ कि फिजिकल और केमिकल चेंजेस क्या-क्या होते हैं। तो ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर के दो पार्ट होने वाले हैं। ये फर्स्ट पार्ट है जिसमें हम आपको बताएंगे कि एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या डिफरेंस होता है और उन, अ, मॉलिक्यूल्स का अरेंजमेंट किस तरीके का होता है। मॉलिक्यूल्स बेसिकली हम कह, किसे कहते हैं, एटम्स हम बेसिकली किसे कहते हैं। तो ये सारी एक्सप्लेनेशन इस चैप्टर में आपको देने वाली हूँ इस फर्स्ट पार्ट में। सेकंड पार्ट में हम आपको सारे फिजिकल और केमिकल चेंजेस के बारे में बताने वाले हैं। Okay, now next we have what is matter. सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि मैटर किसे कहते हैं। मैटर कोई भी ऐसी चीज जो ऑक्यूपाई करती है स्पेस को और वेट को। जैसे कि अगर आप अभी कहीं पर बैठे हो, जैसे मैं कहूँ कि मैं चेयर पर बैठी हूँ, तो चेयर पर बैठकर मैंने क्या किया है, एक स्पेस को ऑक्यूपाई किया है, ठीक है, और मेरे अंदर एक वेट भी है, तो मैंने, मैं क्या हूँ, एक मैटर हूँ, ठीक है। अब मैटर जो है वो लिक्विड भी हो सकता है, सॉलिड भी हो सकता है, गैशियस फॉर्म में भी हो सकता है। अब उसका एग्जाम्पल देखो, सॉलिड है, सॉलिड में अगर आप लैपटॉप यूज करते हो या फिर आप बुक्स यूज करते हो तो बुक को रखने के लिए आपके पास जगह होनी चाहिए, अदरवाइज आप बुक कैसे रखोगे, राइट। तो बुक अगर आप एक टेबल पर रख रहे हो तो बुक ने एक स्पेस को ऑक्यूपाई किया है, एक स्पेस को कवर किया है, तो वो क्या है, मैटर कहलाता है। आपकी बुक जो है वो मैटर है जिसके अंदर एक वेट है और उसने एक जगह को घेर रखा है। अब अगर मैं कहूँ कि आप सब लोग पानी पीते हैं, जूस पीते हैं, आप लोग कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, लेकिन आपको पता है जब आप कोई भी पानी पीते हो तो हाथ में लेकर थोड़ी ना पीते हो, या तो ग्लास में पीते हो या फिर बॉटल में स्टोर करके रखते हो, उसमें से आप उसमें ग्लास में पोर करते हो और पीते, पीते हो, है ना। तो जब हम कोई भी पानी जो लिक्विड चीज है किसी कंटेनर में रख रहे हैं तो वो क्या कर रहा है, उस कंटेनर की शेप को ले रहा है, और वो जो शेप है, वो जो कंटेनर है, वो भी तो हम किसी जगह पर रख रहे हैं ना, तो उसने क्या किया है, एक स्पेस को ऑक्यूपाई किया है, तो वो क्या हुआ, वो भी एक मैटर हुआ, क्योंकि उसका एक वेट है और उसने एक स्पेस को ऑक्यूपाई किया हुआ है। नाउ बात करते हैं गैस की। अब आप सभी के घर में चूल्हा जलता है, दैट मीन्स गैस जलता है। गैस को जलाने के लिए सिलेंडर की जरूरत होती है, तो सिलेंडर आपको पता है किस तरीके का होता है, है ना। सिलेंडर की शेप क्या होती है, तो सिलेंडर में क्या होती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, जिसको हम एलपीजी बोलते हैं, ठीक है, तो वो उसके अंदर प्रेजेंट होती है। दैट मीन्स उस लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस ने एक स्पेस ऑक्यूपाई किया हुआ है जो कि सिलेंडर की फॉर्म में है। उस सिलेंडर को हम कहीं ज-, रखते हैं और अपने गैस के पाइप को कनेक्ट करते हैं, तब जाकर हमारा जो बर्नर है वो जल पाता है। तो आपको समझ में आया कि मैटर क्या है।
ऐसी चीज जो एक स्पेस को ऑक्यूपाई करती है और उसके अंदर एक वेट भी होता है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब भी आपकी मम्मी या पापा सिलेंडर लेते हैं, सिलेंडर जब डिलीवर होता है तो उस टाइम पे हम क्या करते हैं, वेट चेक करते हैं कि इसका वेट कितना है, ठीक है ना। तो उस वेट को चेक करने का मकसद क्या है, इसका मतलब ये है कि इस, ये एक मैटर है जिसके अंदर एक वेट है और ये एक स्पेस को ऑक्यूपाई करता है। Okay, next, what is matter made up of? अब मैटर किस चीज से बना होता है? मैटर एक स्प्लिट इनटू टाइनी यूनिट्स, छोटे छोटे यूनिट से बना होता है जो कि हमारी नेकेड आई, नेकेड मतलब हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते। जब हम बात करते हैं नेकेड आई की, नेकेड आई मतलब जैसे हम नॉर्मली कोई भी चीज देखते हैं, that is your naked eye, हम देख रहे हैं। लेकिन अगर हम माइक्रोस्कोपिक वर्ड यूज कर देते हैं, that means हम वो चीज सिर्फ और सिर्फ माइक्रोस्कोप में देख सकते हैं। अब इन्होंने ये कहा है कि these tiny units are not visible to the naked eye, मतलब हम नॉर्मल आंखों से उनको नहीं देख सकते। वो हम कैसे देख सकते हैं? वो हम माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। और इन्हीं टाइनी यूनिट्स को हम क्या बोलते हैं? मॉलिक्यूल्स कहते हैं। दैट मीन्स मॉलिक्यूल्स वो चीजें हैं जो हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं। वो हम कैसे देख सकते हैं? वो हम देख सकते हैं थ्रू माइक्रोस्कोप ओनली, ठीक है। अब मॉलिक्यूल होता क्या है? मॉलिक्यूल क्या है? एक स्मॉलेस्ट यूनिट है किसी भी सब्सटेंस की जिसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। जैसे कि अगर आप नमक लो, ठीक है, नमक होता है ना, नमक का अगर आप एक दाना भी लोगे तो उसकी भी वही प्रॉपर्टी होगी जो पूरे नमक की होगी, ठीक है। मतलब आपके खाने को नमक डाल के उसको स्वादिष्ट बनाना ही नमक का काम है, ठीक है। तो वही काम उसका एक मॉलिक्यूल भी करेगा। अगर आप एक चम्मच नमक लोगे तो उसकी जो क्वांटिटी है, क्वांटिटी के बेस पे बेसिकली वो काम करेगा। लेकिन हम यहाँ पर मॉलिक्यूल की बात कर रहे हैं। अगर मैं उसका एक दाना, एक कण भी लूंगी तो उसकी भी वही प्रॉपर्टी होगी जो पूरे नमक पे जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं उन सबकी होगी। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि हर एक मॉलिक्यूल की प्रॉपर्टी सेम होगी, तभी वो कंबाइन होकर क्या करेगा, आपको एक स्वादिष्ट खाना प्रदान करेगा। मतलब जब आप नमक डालोगे खाने में तो उसमें स्वाद आएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि मॉलिक्यूल किस चीज से बना होता है। मॉलिक्यूल को हम फर्दर ब्रोक डाउन कर सकते हैं छोटे-छोटे यूनिट्स में। उन छोटे यूनिट्स को हम एटम्स कहते हैं। और आपको पता होना चाहिए कि एटम्स जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं मैटर के। अब आपको मैंने बताया था मैटर क्या है। मैटर एक स्पेस ऑक्यूपाई करने वाली चीज है जिसके अंदर वेट भी होता है। जैसे कि हम अगर बैठे हैं तो हमने एक स्पेस ऑक्यूपाई किया हुआ है, तो वी आर मैटर्स, ठीक है। अब मैंने ये कहा यहाँ पर कि छोटे-छोटे, अ, फर्दर ब्रोकन डाउन हो जाता है मॉलिक्यूल और उसको हम उस छोटे यूनिट को हम क्या कहते हैं, एटम कहते हैं। अब एटम जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक है मैटर का, ठीक है। जितने भी तरीके के वर्ल्ड में मैटर है वो 117 काइंड्स ऑफ एटम से बने हुए हैं, ये आपको पता होना चाहिए।
अगर एक ही तरीके के एटम्स मिलकर बन रहे हैं तो हम उनको एलिमेंट्स बोलते हैं। एटम्स अगर अलग-अलग तरीके के कंबाइन हो जाएं तो वो क्या करेंगे, एक कंपाउंड बनाते हैं। जैसे कि आप अभी थोड़े से बड़े हो जाओगे तो आप अपनी केमिस्ट्री लैब में जाओगे या फिर आप केमिस्ट्री में पढ़ोगे भी, या फिर मैं आपको एक एग्जांपल दे देती हूँ, वाटर। वाटर का फॉर्मूला होता है एच टू ओ, ठीक है। वाटर का फॉर्मूला होता है एच टू ओ। जो हम एच टू ओ की बात कर रहे हैं तो एच टू ओ में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल मिलकर क्या बना रहा है, एक कंपाउंड बना रहा है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, डिफरेंट एटम्स क्या हो गए, मिल गए और उन्होंने एक कंपाउंड बना दिया, ठीक है। अब हम थोड़ा सा और जान लेते हैं मॉलिक्यूल्स के बारे में। मॉलिक्यूल्स हमेशा मूव करते रहते हैं, ये कभी भी स्टॉप नहीं होते, ठीक है। हमेशा अट्रैक्ट होते हैं एक दूसरे की तरफ। क्यों होते हैं भाई, दोनों में अलग-अलग चार्जेस होते हैं। आपको पता होना चाहिए कि अगर प्लस चार्ज और माइनस चार्ज होता है वो अट्रैक्ट करता है, मतलब ऑपोजिट चार्जेस जो होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं और नेगेटिव चार्जेस रिपेल करते हैं। रिपेल का मतलब दूर हटते हैं, ठीक है। तो ऑपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं, जिसकी वजह से मॉलिक्यूल्स हमेशा मूविंग पोजीशन में रहते हैं, ये कभी भी स्टैटिक नहीं होते, ठीक है। अब SOLIDS की बात कर लेते हैं। सॉलिड में एक डेफिनेट शेप होती है, डेफिनेट वॉल्यूम होते हैं और उसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्लोजली पैक्ड होते हैं, ठीक है, और एक रेगुलर पैटर्न में बने होते हैं, रेगुलर पैटर्न होता है उनका, ठीक है। अब कुछ एग्जाम्पल्स हैं SOLIDS के आपके सामने, कप है, शर्ट है, बुक है, इरेजर है, ये सारे एग्जाम्पल आपके SOLIDS के हैं। अब यहाँ पर हम एग्जैक्टली बात करेंगे कि किस तरीके से मॉलिक्यूल्स अरेंज्ड होते हैं, बहुत क्लोज अरेंज्ड होते हैं, ये एक ग्रेट फोर्स के साथ, ठीक है। वो जो फोर्स होता है ना, वो इतना तगड़ा फोर्स होता है कि वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है, ठीक है। इसीलिए सॉलिड जो होता है वो हार्ड होता है, रिजिड होता है, उसकी एक डेफिनेट शेप और वॉल्यूम होता है, ठीक है। क्यों होता है? क्योंकि जो उसके इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इंटरमॉलिक्यूलर मींस, इंटरमॉलिक्यूलर मतलब होता है मॉलिक्यूल्स के अंदर जो अट्रैक्शन है वो बहुत ज्यादा है, बहुत अच्छा, बहुत तेज ज्यादा फोर्स है, जिसकी वजह से वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। तो इसी वजह से SOLIDS के पास एक डेफिनेट शेप और वॉल्यूम होता है। अब बात करते हैं liquids की। liquids का भी डेफिनेट वॉल्यूम होता है, लेकिन इसका कोई शेप नहीं होता। क्यों नहीं होता? मैंने आपको बताया था कि अगर आप किसी कंटेनर में पानी को डालोगे या किसी बॉटल में पानी को डालोगे तो वो उसकी शेप ले लेगा, ठीक है। और इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो मूव कर सकते हैं और क्लोज कांटेक्ट में रहते हैं, मतलब करीब रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब liquids के एग्जाम्पल आपको पता ही है, मेपल सिरप है, शैम्पू है, ऑलिव ऑयल है, ऑरेंज जूस है और वाटर तो बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, right. Now how molecules arranged in liquids. अब मॉलिक्यूल्स किस तरीके से अरेंज होते हैं liquids में, आपको पता होना चाहिए कि liquids में मॉलिक्यूल्स लेस क्लोजली पैक्ड होते हैं, मतलब थोड़ा सा दूर दूर होते हैं और जो इनका अट्रैक्शन होता है वो कम होता है अदर देन, uh, अदर देन SOLIDS. जैसे SOLIDS में बहुत ज्यादा अट्रैक्शन होता है ना, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा था SOLIDS में, इसीलिए वो रिजिड था, ठीक है, उससे वो एक स्पेस ऑक्यूपाई करता है। लेकिन मॉलिक्यूल्स में क्या है कि मॉलिक्यूल्स का जो वो है ना, सॉरी, liquids का जो मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो इन कंपैरिजन विद सॉलिड कम है, ठीक है। सो ये मॉलिक्यूल्स जो है वो आराम से इधर उधर घूमते रहते हैं, ठीक है, इसीलिए वो लिक्विड जो है वो फ्लो करता है। लिक्विड का एक डेफिनेट वॉल्यूम हो सकता है, लेकिन एक डेफिनेट शेप कभी नहीं होती है। ये हमेशा जो कंटेनर की शेप होती है उसको ही ऑक्यूपाई करता है, उसी को लेता है। अब हम बात करते हैं गैस की। गैस के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बहुत दूर दूर होते हैं, ठीक है, और इसका कोई भी वॉल्यूम, डेफिनेट वॉल्यूम और डेफिनेट शेप नहीं होता है। जिस कंटेनर में डाल दोगे उसी का शेप और उसी का वॉल्यूम ले लेगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हीलियम गैस हम बलून में डालते हैं तभी तो उड़ता है बलून हमारा, ठीक है। अगर आप गर्म चाय बना रहे हो, केटल में डाल रहे हो, तो उसमें से जो भाप निकल रही है वो भी एक गैस है, ठीक है। अगर आप एक टैंक ले रहे हो, टैंक में क्या है, आर्गन है, नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन भी आप टैंक में फिल करके रखते हो तो that is nitrogen. That means आप पोजिशन, आप इनकी शेप देखो, ये बलून था, उसने बलून की शेप ली, यहाँ पर ये क्या है, केटल है, यहाँ पर ये आर्गन का टैंक है, ये नाइट्रोजन का टैंक है। दैट मीन्स अलग-अलग डिवाइसेस हैं, अलग-अलग उनके पास कंटेनर है, नॉट डिवाइसेस, कंटेनर है, ठीक है। अब हम मॉलिक्यूल्स की बात कर लेते हैं कि इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो बहुत दूर दूर होते हैं, लार्ज एम्प्टी स्पेसेस, मतलब बीच में जो स्पेस होता है वो बहुत ज्यादा स्पेस होता है, और इसी वजह से जो इसके मॉलिक्यूल्स हैं वो आराम से घूमते रहते हैं। आपको पता होना चाहिए कि गैस जो है, अगर आप गैस के जो मॉलिक्यूल्स हैं दूर दूर होने की वजह से वो आराम से स्प्रेड करते हैं, बहुत जल्दी स्प्रेड करते हैं। अगर हमारा गैस का सिलेंडर, गैस की नॉब कभी भी ऑन रह जाती है तो हम एकदम से कहते हैं मम्मा देखो ना गैस ऑन है, गैस किसी ने ऑन किया हुआ है या गैस जला छोड़ दिया है किसी ने, राइट। तो हम एकदम से पहचान जाते हैं स्मेल को। क्यों? क्योंकि वो हमारे साथ एयर में बहुत जल्दी घुल मिल जाता है, बहुत जल्दी वो स्प्रेड हो जाता है, ठीक है, क्योंकि उसके मॉलिक्यूल्स जो हैं बहुत फास्ट मूव करते हैं, ठीक है। इसीलिए गैस की कोई शेप नहीं होती है और ना ही उसके कोई वॉल्यूम होता है, डेफिनेट शेप और डेफिनेट वॉल्यूम नहीं होता है, ठीक है। अब हम समरी देख लेते हैं। SOLIDS के जो पार्टिकल्स होते हैं वो टाइटली पैक्ड होते हैं, liquids के थोड़े से लूज होते हैं इन कंपैरिजन विद सॉलिड, और जो गैस होता है गैस के दूर दूर होते हैं, ठीक है। एक बात और याद रखनी है, SOLIDS के जो पार्टिकल्स क्लोजली पैक्ड हैं वो एक अरेंजमेंट में पैक्ड है, ठीक है, in comparison with liquid and gases. तो ये जो डिफरेंस है ये आपको पता होना बहुत जरूरी है। उम्मीद करती हूँ कि ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है और इस तरह की वीडियोस आपको और चाहिए तो please like, share and subscribe, and we will meet again in next video definitely. Bye bye.